नमस्कार दोस्तों, Dharmik Chamatkar में आप सभी का स्वागत है। भगवान शिव के गले में क्यों लिपटा रहता है सांप? क्या है इसके पीछे की कहानी? भगवान शिव जो त्रिनेत्र वाले हैं, जिनके सिर पर गंगा और चंद्रमा विराजमान है, जिनकी लंबी लंबी जटाएँ हैं, शरीर पर बाघ की छाल लपेटे हैं, गले में रुद्राक्ष की माला और सांप धारण किए हुए हैं, जो डमरू की धुन पर नृत्य करते हैं और त्रिशूल उनका शस्त्र है, नंदी उनका प्रिय भक्त और वाहन है, खीर और भाँग उनके प्रिय भोग हैं। कहते हैं भगवान से संबंधित इन सब बातों का अपना एक मतलब है और किसी न किसी बात का ये प्रतीक है। जैसे चंद्रमा शीतलता और गंगा ज्ञान का प्रतीक है, नंदी धर्म का और डमरू को ब्रह्मांड का प्रतीक माना गया है। लेकिन क्या आपको पता है भगवान शिव के गले में लिपटा सांप किस बात का प्रतीक है? आइए इसके पीछे की कहानी जानते हैं। भगवान शिव के गले में लिपटे नजर आने वाले सांप का नाम बासुकी है, जो भगवान शिव के अति प्रिय भक्त हैं। कहते हैं नागवंशी लोग शिव के क्षेत्र में हिमालय में ही रहते थे। इन सभी से शिव जी को बड़ा लगाव था। इस बात का प्रमाण नागेश्वर ज्योतिर्लिंग में भी है, जिसके नाम से पता चलता है कि शिव नागों की ईश्वर है और शिव का उनसे अटूट संबंध है, जिसे देखते हुए हर साल नागपंचमी का त्यौहार मनाया जाता है। इस दिन पूरे श्रद्धा भाव से नागों की पूजा अर्चना की जाती है। ऐसा करने से शिव जी को खुशी मिलती है और वो अपने भक्तों को सुख समृद्धि का आशीर्वाद देते हैं। नागों के शेषनाग अनंत, बासुकी, तक्षक, पिंगला और कर्कोटक नाम से कुल पांच कुल थे। इनमें से शेषनाग नागों का पहला कुल माना जाता है। इसी तरह आगे चलकर बासुकी हुए, जो पूरे सच्चे भाव से शिव जी की भक्ति किया करते थे। शिव जी बासुकी की श्रद्धा भक्ति से पूर्ण भक्ति देखकर बेहद खुश हुए और बासुकी को गले में धारण करने का वरदान दिया। शिव की भक्ति से मिले इस वरदान के कारण ही एक सांप एक सांप भगवान शिव के गले में लिपटा हुआ नजर आता है। किंवदंतियों के अनुसार जब भगवान श्री कृष्ण को उनके पिता वासुदेव गोकुल ले जा रहे थे, तब नागराज वासुकी ने ही यमुना के तूफान में उनकी रक्षा की थी। इसके साथ जब देवताओं और दैत्यों के बीच अमृत प्राप्त करने के लिए समुद्र मंथन किया गया था, उस दौरान मेरु पर्वत को मथने के लिए बासुकी नाग का ही रस्सी के रूप में प्रयोग किया गया था। इसी दौरान समुद्र मंथन के दौरान निकले विष को भगवान शिव ने गले में धारण कर लिया था और घर्षण के कारण बासुकी लहूलुहान हो गए थे। पुराणों में ये भी बताया गया है कि नागराज वासुकी के सिर पर नागमणि स्थापित है, इसलिए भगवान शिव को बासुकी अत्यंत प्रिय है और वो हमेशा उन अपने गले में उन्हें धारण करते हैं। ज्योतिष के अनुसार भगवान शिव जी को आदि गुरु माना गया है। शिव ने ही अपने प्रिय भक्तों को तंत्र, साधना और ईश्वर को पाने का रास्ता दिखाया है।
शिव में साधना से कुंडली शक्ति को नियंत्रित कर लेने की शक्ति है, जिसका प्रतीक उनके गले में लिपटा सांप माना जाता है। यानी कि सिर्फ सर्प जैसे विषैले, भयानक और विरोधी भाव वाले जीव के साथ भी अपना सामंजस्य स्थापित कर लिया है। इसके अलावा शिव ने सांप को गले में लपेटकर ये भी संदेश दिया है कि दुर्जन भी अगर अच्छे काम करें तो ईश्वर उसे भी स्वीकार कर लेते हैं। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हर हर महादेव लिखना मत भूलिएगा। हर हर महादेव।